तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। और हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश पटवारी 2023 का जो पेपर है उसके लिए सामान्य विज्ञान का क्वेश्चन सेट है ये। और जैसा कि अब कुछ समय बचा नहीं है ज़्यादा, अब 15 मार्च को पेपर होना है और एडमिट कार्ड भी जारी हो चुके हैं। तो तैयारी आप तेज़ कर दें और देखते हैं हम। हमारा जो पहला सवाल है वो है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर में सबसे कठोर पदार्थ है? चार विकल्प हैं। पहला है केराटिन, हड्डी, दांतों का इनेमल या फिर अमीनो अम्ल या एमिनो एसिड। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर तीन, दांतों का इनेमल जो है यह मानव शरीर में सबसे कठोर कठोर पदार्थ होता है। और इनेमल की अगर हम बात करें तो ये जो सबसे कठोर और सबसे बाहरी सफ़ेद भाग होता है दांत का, जिसे इनेमल कहा जाता है। और यह मानव शरीर में सबसे मतलब मानव शरीर में पाया जाने वाला सबसे कठोर ऊतक है। तो ये जो इनेमल है एक प्रकार का ऊतक है जो कि हाइड्रोक्साइपेटाइट से मिलकर से बना होता है। और ये जो हाइड्रोक्सो हाइड्रोक्सापेटाइट जो है ये कैल्शियम फास्फेट का एक क्रिस्टल है और इसका जो कार्य है दांतों को सड़ने से बचाना। और अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन है कि अभिकेंद्रीय बल किसके लिए उत्तरदायी है? पहला है अंतरिक्ष में वस्तु की स्वतंत्र गति के लिए, दूसरा है वस्तु को वृत्ताकार पथ पर गतिमान रखने के लिए, और तीसरा है कि वस्तु को सीधी रेखा के साथ उड़ाने के लिए, या चौथा है कि उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो यहाँ पे सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा कि जो अभिकेंद्रीय बल है किसी भी वस्तु को वृत्ताकार पथ पर गतिमान रखने के लिए उत्तरदायी है। तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर दो हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश तरंगे जो होती हैं किस प्रकार की तरंगे होती हैं? चार विकल्प हैं, अनुप्रस्थ तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग, ए और बी दोनों, या फिर कोई नहीं। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक कि जो प्रकाश तरंगे होती हैं ये अनुदैर्ध्य अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, यानी कि सही विकल्प नंबर एक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है या है? पहला है कि पौधे सूर्य के प्रकाश से प्राप्त ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते हैं। और दूसरा है कि पौधों में पर्ण हरित या क्लोरोफिल होता है। और तीसरा है कि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती है। विकल्प है नंबर एक केवल एक सही है, और दो है कि केवल एक और दो सही है, और तीसरा विकल्प है कि केवल एक और तीन सही है, चौथा है कि सब सही है। तो यहाँ पे देखिए स्टार्ट करते हैं। जो पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं होती तो ये गलत है, तो यहाँ पर और पहला और दूसरा सही है, तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर दो विकल्प कि केवल एक और दो सही है। और प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो प्रकाश संश्लेषण यही कि सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जो पौधे हैं ये अपना खाना बनाते हैं, उसे प्रकाश संश्लेषण कहा जाता है। और कुछ पौधे, इसके अलावा हरे शैवाल और साइनोबैक्टीरिया जो होते हैं, ये भी प्रकाश संश्लेषण करते हैं। तो पौधे तो करते ही हैं साइनोबैक्टीरिया, और जो हरे शैवाल हैं ये भी प्रकाश संश्लेषण करते हैं। और ये जो कोशिका भित्ति है, अगर हम इसकी बात करें तो कोशिका भित्ति जो है कठोर परत होती है कोशिकाओं के ऊपर, इसके बाद कोशिका झिल्ली होती है और कोशिका भित्ति जो है स्पेशली पादपों में ही पाया जाता है और ये कोशिका का सबसे बाहरी परत होती है। और अगला क्वेश्चन देखें हम, तो अगला क्वेश्चन है कि राइबोसोम निम्नलिखित में से किसके लिए कार्यस्थल है, यानी कि राइबोसोम कहाँ पे कार्य, मतलब राइबोसोम पे कौन क्या काम होता है, प्रोटीन संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण, वसा संश्लेषण या श्वसन। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक कि राइबोसोम में या राइबोजो, राइबोसोम में प्रोटीन संश्लेषण का कार्य होता है। और अगला क्वेश्चन है, उससे पहले थोड़ी सी हम राइबोसोम्स के बारे में और जान लें। तो ये जो राइबोसोम्स हैं ये कोशिका, कोशिकांग हैं, यानी कि कोशिका के भाग हैं जो कि कोशिका द्रव में ए, दानेदार नुमा दिखाई पड़ते हैं। इसके अलावा सबसे पहले राइबोसोम्स को वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में जॉर्ज पलाडे के द्वारा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा गया था। और ये जो राइबोसोम है ये प्रोटीन संश्लेषण के लिए कार्यस्थल है। और ये जो राइबोसोम है दो प्रकार के होते हैं, यूकैरियोटिक राइबोस, राइबोसोम और प्रोकैरियोटिक राइबोसोम। मतलब जो यूकैरियोटिक राइबोसोम होते हैं ये अस्सी एस, एट्टी एस यानी कि अस्सी एस माप के होते हैं, और ये जो प्रो, प्रोकैरियोटिक राइबोसोम जो राइबोसोम्स होते हैं ये सत्तर एस माप प्रकार के होते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि चलती, हाँ आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नौ है कि चलती बस में एक यात्री को आगे धक्का लगता है जब अचानक बस रुक जाती है, यह किसके द्वारा समझाया गया है? पहला विकल्प है न्यूटन के पहले नियम द्वारा, दूसरा विकल्प है न्यूटन के दूसरे नियम द्वारा, और तीसरा विकल्प है न्यूटन के तीसरे नियम द्वारा, और चौथा विकल्प है कि संवेग के संरक्षण सिद्धांत के द्वारा। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक कि न्यूटन के पहले नियम के द्वारा इसे समझाया गया है कि जब चलती यात्री में जब एक यात्री बैठा हो और बस अचानक ब्रेक लगाती है तो आदमी को आगे धक्का लगता है, इसे न्यूटन के पहले नियम द्वारा समझाया गया है। इसके अतिरिक्त थोड़ी सी और अगर हम बात कर लें तो ये जो न्यूटन का पहला नियम है इसे जड़ता का नियम भी कहा जाता है। तो ये भी आता है कि जड़ता के नियम के द्वारा समझाया गया है। तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है, यानी कि न्यूटन का प्रथम नियम न लिखकर जड़ता का नियम लिख देता है, तो इसका भी आप विकल्प में मेंशन कर सकते हैं।
और अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दसवां, कि कौन सा जीव त्वचा से सांस लेता है, सांप, केचुआ, बंदर या मनुष्य? तो यहाँ पे सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा, केंचुआ जो है ये त्वचा से सांस लेता है। और अगला क्वेश्चन है कि आहार नली में अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? यानी कि वसा का पाचन किन के द्वारा होता है? चार विकल्प हैं। पहला है अग्नाशयी रस लार, दूसरा है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्लेम, और तीसरा है पित्तरस अग्नाशयी रस, और चौथा है लार या हाइड्रोक्लोरिक लार एवं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर तीन, पित्तरस अग्नाशयी रस के द्वारा वसा के पाचन में, वसा के पाच आहार नली के जो अंग होते हैं उनके द्वारा पित्तरस और अग्नाशयी रस का पाचन का स्रावण किया जाता है, जिससे वसा को पचाने में मदद मिलती है। और तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर तीन हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग एक प्रोकैरियोटिक कोशिका में समानता दिखाता है? केवल माइटोकॉन्ड्रिया, केवल क्लोरोप्लास्ट, और नंबर तीन है क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों, और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर तीन, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया, ये दोनों प्रोकैरियोट कोशिकाओं में पाए जाते हैं। और अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस जलीय जंतु में गलफड़े नहीं होते हैं? ऑक्टोपस, स्क्विड, क्लाउनफिश या व्हेल? तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर चार कि व्हेल में गलफड़े नहीं होते हैं। और गलफड़े की अगर हम बात करें तो जो गलफड़ा होता है ये श्वसन अंग है जिससे हम सांस लेते हैं, और ये अधिकांश जलीय जीवों में पाया जाता है, जैसे आपने मछली का देखा होगा। और गलफड़े से होता क्या है कि जो पानी में ऑक्सीजन घुला रहता है उसको निकाल सकता है, उसको निकाला जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड उससे उत्सर्जित करते हैं। और व्हेल में श्वसन जो होता है फेफड़े के द्वारा होता है। और कुछ जानवर हैं जिनकी अगर हम बात कर लें, जैसे केंचुआ, तो अब पहले ही पढ़ा हमने, इनका जो श्वसन होता है त्वचा के माध्यम से होता है। व्हेल में फेफड़े के द्वारा होता है, और मकड़ी जो होता है और बिच्छू होते हैं इनमें फुफ्फुस के द्वारा होता है। काकरोच जो होता है इसमें श्वास नली के द्वारा होता है। मछली, झींगा जो भी है इनमें गलफड़े के माध्यम से होता है। और मेढक ऐसा है जिसमें त्वचा से भी होता है, फेफड़ा से भी होता है और मुख गुहा से होता है, क्योंकि वो उभयचर है। स्पेशली मेढक के लिए त्वचा, फेफड़ा और मुख गुहा तीन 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 अंग होते हैं जिससे वो श्वसन लेता है। और नॉर्मली जो उभयचर, स्तनधारी और पक्षी होते हैं इनमें जो श्वसन होता है या श्वसन अंग है फेफड़ा है।
और अगला देखते हैं क्वेश्चन कि किस धातु को चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? सोडियम, मरकरी, कॉपर या आयरन। तो यहाँ इनमें सही विकल्प हो जाएगा नंबर ए विकल्प कि सोडियम को चाकू से आसानी काट चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। और नेक्स्ट है कि विद्युत का सर्वोत्तम चालक है, सिल्वर, लेड, कॉपर, एल्यूमिनियम, इनमें कौन? तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा ए विकल्प सिल्वर। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोडा वाटर में नींबू का रस डालते हैं तो बुलबुले निकलने लगते हैं, क्योंकि इसमें होता है क्या? क्षार, अम्ल, उदासीन या फिर उपरोक्त सभी। तो सही विकल्प है सोडा वाटर में क्षार होता है, तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर ए हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि कटे हुए सेब का रंग कुछ देर बाद भूरा हो जाता है क्योंकि वह वायु से क्रिया करके बना लेता है क्या? Iron oxide, potassium oxide, aluminium oxide या सोडियम ऑक्साइड। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर ए आयरन ऑक्साइड। इसका मतलब क्या हुआ कि सेब में आयरन पाया जाता है। और क्वेश्चन नंबर पाँच में नेक्स्ट है कि चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन या हीलियम। तो सही विकल्प हो जाएगा बी विकल्प कार्बन डाइऑक्साइड। और अगला क्वेश्चन है कि हरी मेहंदी में निम्न में से कौन सा पदार्थ पाया जाता है जिसके कारण वह लाल हो जाती है? लासोन, पोटेशियम, कार्बन या आयरन। तो सही विकल्प हो जाएगा ए विकल्प लासोन की वजह से मेह जो हरी मेहंदी होती है वो लाल हो जाती है। और अगला क्वेश्चन है कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है? ऑक्सीजन का जुड़ना, हाइड्रोजन का जुड़ना, ऑक्सीजन का अलग होना या इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना। तो सही विकल्प हो जाएगा कि ऑक्सीकरण अभिक्रिया में ऑक्सीजन जुड़ती है, यानी कि सही विकल्प नंबर ए हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि नीले लिटमस पत्र को किस रंग में, जो नीला लिटमस होता है किसी पेपर को किस रंग में परिवर्तित कर देता है? सफ़ेद, लाल, काला या बैंगनी। तो सही विकल्प हो जाएगा बी विकल्प, जो नीला लिट, नीला लिटमस है ये सादे पेपर को लाल रंग में परिवर्तित कर देता है। और अगला क्वेश्चन है कि कटे हुए सेब का भूरे, भूरा हो जाने का कारण है सेब में उपस्थित, यानी सेब में क्या उपस्थित है जिसके कारण जो कटा हुआ सेब है वो भूरा हो जाता है? कैल्शियम, जिंक, आयरन या आयोडीन।
थोड़ी सी यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वो थोड़ी सी मिस हो गया है, तो I hope कि नंबर सी सही है यहाँ पे, वो आयोडीन थोड़ी सी मिस हो गया, ध्यान रखेंगे आप।
तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर डी आयोडीन। आयोडीन की वजह से कटे हुए सेब का रंग भूरा हो जाता है। आयरन ऑक्साइड तो बनता ही है, अगर वो भूरा हो जा रहा है इसका मतलब ये है कि उसमें आयोडीन भी है। और क्वेश्चन नेक्स्ट है कि इनमें से निम्नलिखित में से विलुप्त जंतु प्रजा, जंतु प्रजाति है डोडो पक्षी, कौवा, हाथी या टाइगर। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर ए विकल्प, डोडो पक्षी विलुप्त है। और अगला क्वेश्चन है कि कायिक जनन पाया जाता है आलू में, गेहूँ में, नीम में या मटर में। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर ए, आलू में पाया जाता है ये। और अगला क्वेश्चन है कि नर और मादा युग्मक के संयोजन को कहते हैं परागण कर, निषेचन, मुकुलन या बीजाणु। तो सही विकल्प यहाँ पे बी हो जाएगा, निषेचन। और अगला क्वेश्चन है कि एक लिंगी पुष्प है, इनमें कौन? मक्का, सरसों, गुलाब या पिटूनिया। तो सही विकल्प हो जाएगा ए, मक्का। और अगला क्वेश्चन है कि द्विलिंगी पुष्प निम्नलिखित में से कौन सा है? पपीता, मक्का, ककड़ी या सरसों। तो यहाँ सही विकल्प हो जाएगा डी, सरसों। और अगला क्वेश्चन है कि रक्त प्लाज्मा में जल की लगभग मात्रा कितनी होती है? सत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट, दस परसेंट या पैंतालीस परसेंट। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर बी विकल्प कि रक्त प्लाज्मा में जल की लगभग नब्बे प्रतिशत मात्रा होती है। और अगला क्वेश्चन है कि वयस्क व्यक्ति का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? पचास बार, बहत्तर बार, सौ बार या एक सौ बीस बार। तो सही विकल्प हो जाएगा, तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा सी, सौ बार। आप ध्यान दीजिएगा, वो जो औसतन होता है वो बहत्तर होता है, तो यहाँ पे गलती मत करिएगा आप। यहाँ सीधे पूछा है कि वयस्क व्यक्ति का हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है, तो सौ बार धड़कता है। अगर औसतन होता तो औसतन बहत्तर बार धड़कता है, ठीक है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि लाल रक्त कणिकाओं को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? बिंबाणु, पल्स, आरबीसी या डब्ल्यूसी। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे आरबीसी या रेड ब्लड कार्पसुल्स, है ना। तो सही विकल्प सी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनीमिया रोग होने पर शरीर में किस चीज़ की कमी हो जाती है? रक्त में हीमोग्लोबिन की, विटामिन की, जल की या खनिज लवणों की। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर ए कि रक्त में हीमोग्लोबिन की। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मादा एनाफिलीज मच्छर जब काट लेता है तो उससे कौन सा रोग होता है? एड्स, कैंसर, मलेरिया या डेंगू। तो बताओ भैया, सही विकल्प मलेरिया हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाओं का क्या होता है? आकार बढ़ जाता है, संख्या बढ़ जाती है, आकार छोटा हो जाता है या इनकी संख्या घट जाती है। तो सही विकल्प होगा नंबर बी कि बहुत अधिक ऊंचाई पर जो मनुष्य की लाल रुधिर कणिकाएँ होती हैं उनकी संख्या बढ़ जाती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधुनिक चर्म शोधन उद्योगों में ऐसी कौन सी भारी धातु पाई जाती है जो कि विषैली होती है? निकेल, जस्ता, क्रोमियम या सीसा। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा डी विकल्प सीसा। तो बस यहीं तक। नमस्कार, जय हिंद। लाइक ज़रूर करें चैनल को, सब्सक्राइब भी करें। जय हिंद।